हाई फ्रेंड्स यूनिक नर्सन एकेडमी में आपका हर्दिक स्वागति अभी तक आपने अगर हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया था हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को कंप्रेस कीजिए ताकि हमारे दोराब बना जाने वाली वीडियो का नोटि क्या है एड्रेनल ग्लेंड का दूसरा नाम होता है एड्रेनल ग्लेंड को एड्रेनल ग्लेंड को एड्रेनल ग्लेंड क्या फ्रेंड्स सुप्रा रेनल ग्लेंड क्या फ्रेंड्स सुप्रा रेनल ग्लेंड सुप्रा का मतलब होता है अबाव रेनल का मतलब होता है कि डिन तो बात करते है कि ऐसी ग्लेंड्स जो की किड्नी के ऊपर प्रेजेंट होती है उसको बोलते है अपन शूप्रा रीनल ग्लेंट जो होती है ये कितनी होती है शूप्रा हिनल ग्लेंट होती है टू-atori नंबर टो इन नंबर टो इन नंबर दो नंबर में यह होती है अब सुप्राइज इन ग्लेंड प्रेजेंट कहां प्रेजेंट होती है देखिए यह अपनी किड्नी है यह भी किड्नी है यह राइट किड्नी है यह लेप्ट किड्नी है right kidney के उपर जो glands present होती है उसको बोलते है right adrenal gland right adrenal gland adrenal gland अब right adrenal gland जो होती है यह इसका shape जो होता है shape shape होता है triangular triangular कौन सा होता friends right adrenal gland का जो shape होता है वो कौन सा होता है triangular जबकि यह इदर कौन सी glands present होती है left adrenal gland adrenal gland और left adrenal gland का जो shape होता है semi lunar shape semi lunar shape कौन सा होता friend semi lunar shape अब आगे बढ़ते हैं अपन कि right adrenal gland और left adrenal gland का shape अपने पढ़ा कि इसका क्या होता है कहां present होती है दूसरी बात अपन पढ़ रहे हैं कि आपकी adrenal gland जो होती है आपकी adrenal gland इसका color कौन सा होता है इसका color होता है रेडिश पिंक 4 x 3 x 1 cm कितना हैगा friends 4 x 3 x 1 cm यहां थे clear आपका उसके बाद आपने बात करते हैं कि आपकी adrenal gland जो होती है इसका weight कितना होता है वेट इसका वेट होता है 4 x 5 gram each gland कितना होता है 4 x 5 gram इसका weight होता है तो अपने क्या पढ़ा और एक और बात सबसे important चीज़ है इसकी कि आपकी जो आपकी जो adrenal gland जो होती है adrenal gland adrenal gland यह आपके epigastic reason में present होती है कहां present होती है epigastic reason के अंदर इसका general deduction था कि adrenal gland होती है तो अपने दुबार इसको refit कर रहे है adrenal gland जो होती है इस जाल से नहुन होती है supra-renal gland असके बाद आपने कितने numbers में होती है दू नंबर में होती right adrenal gland और left adrenal gland right adrenal gland जो होती है कौँची शेप होती है triangular shape होती है left adrenal gland जो होती है कौँची शेप होती है semi lunar shape होती दूसरी बाद आपने बात करें adrenal gland जो होती है इसका color कौन सा होता है इसका color होता है reddish pink कौन सा होता है reddish pink इसका color होता है साइस कितना होता है 40 20 30 2 10 mm धूर दूसरी बात करें अदू 4 इंटू 10 इंटू एक संंटी मीटर दूसरी बात आपने बात कर रहे है है आप डेक्सके वेट इतना होता है वेट होता है इस एसका चार से पांस गराम इच ग्लेंड हर होता है कितना हो चार से पश गिराम होता है दूशरी बात आपने मात कर रहे है आपकी अट्रोलों gonna जो होती है यह है कहाँ प्रेजनिट होती है ठेसां अब्लेंट जो होती है अपने सके पाट की बात करेंगे कि यह अबकी एक हर आपणी federal ग्लेंट में कितने पाट यह पार्स अप एडिनल ग्लेंट्स के कितने पार्स होते हैं एडिनल ग्लेंट्स के मैनली तीन पार्ट होते हैं कितने पार्ट होते हैं friends, तीन पार्ट होते हैं, पहला, तीन पार्ट होते हैं, अब पहला पार्ट होता है अपका adrenal gland का, capsule, कैप्सूल दूसरा होता है एड्रिनल कोटेक्स एड्रिनल कोटेक्स रेक होता है एड्रिनल मेडूला एड्रिनल मेडूला ठीक है फ्रेंड्स तीन पार्ट होता है आपके एड्रिनल ग्लेंड के कैप्सूल एड्रिनल कोटेक्स एड्रिनल मेडूला मैं आपके यहां पर डाइ मीटा देंगे उसको देखो इसको इसको अपन बोलते हैं कैप्सुल डाइग्राम बना लिएगा साथ के साथ में कैप्सुल इसको बोलते हैं अधिनल कोटेक्स और इसको बोलते हैं अधिनल मेडुला अपने इसका डाइग्राम बनाएं कि आपके अधिनल ग्लेंड की स्ट्रक्चर कैसे नजर आते हैं अपने को स्ट्रक्चर नजर आती है सबसे बहार जो नजर आते हैं अपने उसको बोलत हैं कैप्सुल उसके अंधर यांपने देखते हैं ल। क्या नजर आता अधिनल कोटेक्स old क्के बाद आकर फिर अंधर देखते हैं सबसे इंवे मस्ट इस इस वह पूल के आपका स्ट्रक्चर वियो होता है अब Barnes को बारे में अपने एक एक स्टेक्यर को आपण पढ़ते हैं पहली स्टेक्यर होका कौन सी है। कैफ्सेट कैफ्सेल क्या होता है मैं बात बोलूँ कि कैफ्सेल जे होता है आपकी एडिन ग्लेंड का आउटर मोस्ट प्रोटेक्टिव पार होता है तो इसमें कोई गलत नहीं होगा एतों मैं बात करहा हूँ कि आपका केपसुल जे होता है आउटर मोस्ट प्रोटेक्टिव कोवरिंग ओफ दे एड्रेनल गलें क्या बोलो fredyorsunś में नहीं कि आपका कैप्सॉल जो होता है capsule यह एडेनल क्रोटेक्टिव कवरिंग होती ऐता है क्ले farmer आ अपका बात करते है सचाथी सिंपल से लिया है कौने यहीं क्यों के बात करें इसके बात करने अद्रिक्स के बात करें पर अदेणल कोटेक्स के अद्रेनेल-कोटेक्स के अंदर कुछ डायगनाहा हुआ। इसकोँ ध्यान से देखना। यह आपका अदर्रिनोल कोटेक्स इस तरह चसे है यह पूरा अदर्रिनल कोटेक्स है। यह इसके ओपर तीन कवरिंग होती है। फर्स्ट कवरिंग दूए सेकंड कावरीं हो है कि एक थी थार्ड कावर है तो अपने बात करेंगे यह आपका अड़ेनल कोटेक्स बना हुआ है क्या बनाए मैंने 10 कोटेक्स का डाइगराम नाए में अब से बहारी इसको बोलते हैं अपन जोना ग्लोमेरलोसा जोना ग्लोमेरलोसा इसके अंधर अपन देखते हैं तो इसके अंधर नजर आती है अपन को जोना कि फैसिकुलेटा सबसे इनर्मेरलोसा लेयर होती है आती अंधर जोना moral को कॉन सो दिफ्रेंट्स जोना अपन इसके अके क्लेयर के बादे हम पढ़ेंगे तो आपने ये डायग्रम वी स्का बनाए ड्रीनल कोटेश्स का किसा बनाए अड्र कोटेक्स का एड्रीनल कोटेक्स शीको मैं तो आपको एक्दम क्लेरी कंसेप्ट क्लियर हो जाए आपका देखो मैं बात कर रहा हूं आपकी एडिन को टेक्स को जैसे अपने देखा तो इसके अंदर से आपको तीन स्ट्रक्चर नाजर आए कौन कौन से नजर आ है देखे देखना पहला है Jonah Glomerulosa दूसरा जोना Fasticulator तीसरी कौन से नजर आए आपको Jonah Reticularis अपने एक एक चीज़ को अब अलग से clear करने हैं देखो हगे दर पहली चीज़ अपने बात करें जोना Glomerulosa जोना ग्लो मेलोसा जो होती उससे पहले मैं आपको एक चीज बढ़ाता हूँ, जो आपका एडिनल कॉर्ट lumière कोर्टेक्स जो होता है, इन दोनों structure में सबसे भारी structure कौनसे होती आपकी एडिनल कॉर्टेक्स तो अपन बोल सकते हैं, आॉटर पार्ट मिँटर पार्ट जो आपका एडरेनल होता है कौन साफ को ऑसा पाट होता दूसरी बात ए ऐस सबसे इंपर्स तेंड चीज्च कि fan पूशिजाती है उसा बोला जाता है कि आपका एडरेनल कोटेक्स जो इस सेल्स की जो बने हुए लेयर होती है, इसमें जो होता, यह कौन सा हॉर्मोन रिस्ट करती है, यह हॉर्मोन रिस्ट करती है, मिन्रेलो कोटिकोईड, मिन्रेलो कोटिकोईड, मिन्रेलो कोटिकोईड हॉर्मोन.